नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप कुमार को टेक इन्फोटेक में स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं led bulb के बारे में, जो सारे led bulb ख़राब है। इसको हम रिपेयरिंग करेंगे और कैसे करेंगे आइए आपके सामने करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बल्ब को हम बाहर लेते हैं, बारी बारी से इसको सब हम चेक करेंगे। हम बताएंगे कि देखिए इसमें एक भी बल्ब है जो बर्नी या यूज नहीं है, टोटल बल्ब ख़राब हो चुका है, यानी सब कबाड़ी का भाव हो चुका है। इसको हम सबको बारी बारी से चेक करके आपको बताएंगे कि घर में अगर आपके पास led bulb है तो उसको भीगे नहीं, छोटा सा प्रॉब्लम रहता है उसको आप घर पर कभी भी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए हम पहले इसको बल्ब बाहर लेते हैं। ये बल्ब बढ़ चुका है, इसको हम खोल के सबको एक बारी बारी से चेक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इस बल्ब को डालते हैं, देखिए ये बल्ब नहीं भरेगा क्योंकि ये बल्ब ख़राब हो चुका है, यानी फ्यूज हो चुका है। कुछ कुछ इसमें डिफ़ॉल्ट है जिसकी वजह से नहीं बढ़ रहा है। उसके बाद ये बल्ब है, ये भी बल्ब को चेक कर लिए, ये भी बल्ब नहीं बढ़ रहा है। उसके बारी बारी से सब बल्ब को हम चेक कर लेते हैं, ये बल्ब नहीं बढ़ रहा है, ये भी देख लीजिए, ये भी बल्ब नहीं बढ़ रहा है। ये बल्ब चेक कर लेते हैं, ये भी बल्ब नहीं बढ़ रहा है। तो इसमें कोई बल्ब नहीं बढ़ रहा है, ये बल्ब हमको बढ़ रहा है, देखिए ठीक है। अब उसको हम बारी बारी से बताएंगे कि किस कोई भी led bulb में क्या ख़राब हो सकता है और क्या ख़राबी है जिसको हम घर पर भी रिपेयरिंग कर सकते हैं। ये बल्ब है, हम इसको पहले चेक कर लेते हैं इसमें क्या दिक्कत है। जितना एलईडी दिया हुआ है आप देख रहे हैं, इसमें देख सकते हैं जितना एलईडी दिया हुआ है इसमें से कोई एक भी एलईडी अगर ख़राब हो जाए तो ये आपका बल्ब नहीं बढ़ेगा। समझ लीजिए कि आपके नज़र में ये बल्ब ख़राब हो चुका है, पर ऐसा बात नहीं। इसको हम बारी बारी से चेक करेंगे और देखेंगे कि इसमें कौन सा एलईडी है जो ख़राब है। चलिए हम इसको बल्ब में लगा लेते हैं। बल्ब में लगाने के बाद एक छोटा सा तार को दोनों पट्टी काट लेते हैं। देखिए इस तरह से छील लिए। छीलने के बाद हम इसको एलईडी के दोनों साइड लगा लगा के हम आपको दिखलाएंगे। देखिए हम इसमें चेक किए तो इसमें एक led bulb ख़राब था जिसके वजह से पूरी लाइट नहीं जल पा रही थी। देखिए एक बल्ब के ख़राब होने के कारण पूरी बल्ब नहीं जल रही थी। देखिए इसको क्या करेंगे, एक छोटा सा आयरन अपने घर पे रखेंगे, अगर नहीं हो तो किसी टेस्टर के द्वारा गर्म करके उसके बाद एक रांगा रखेंगे, थोड़ा सा रांगा, जैसा रांगा बिल्डिंग करने वाला वो ले लेंगे। इसको हम यहाँ पे सोल्डिंग कर देंगे।
देखिए हम सोल्डिंग कर देते हैं इसको, बगल में दोनों तार को जोड़ देंगे, बस ये बल्ब बढ़ने लगेगा। ये हो गया है, एक बल्ब रिपेयरिंग हो गया है। इसको हम देखते हैं बाढ़ के। देखिए ये बल्ब आपको तैयार है। ये मेरा कुर्सी इस तरह से हो रहा है। इसमें एक बल्ब दो बल्ब और ख़राब है, ये दोनों का हम जोड़ देंगे तो आपका ये बल्ब यूज लायक हो जाएगा। कैसा लगा दोस्तों ये वीडियो? अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करना। तब तक के लिए नमस्कार।